14 फर्वी 2019 को पुलवामा में हुए आतंकी वादी हमले में शहीद हुए जवानों को श्रधानजली देने के लिए अटेवा पेंशिन बचाओ मंच गुरुक पुरिकाई की तताउधान में गोलगर एससी चेतना तिराहे पर श्रधानजली सभाकायो जन किया गया जिसमें बड़ी संख्या में स्दस्यों ने दीप्रजुलित कर शहीद्यों को याद करते हुए उन्हें नमन किया इस मौके पर आजय भासकर, दिलीब गुपता, बुद्धि सागर सिंग, अरपतादर पाठी, पूजा सिंग, सुप्रिया सोनकर सहीद बड़ी संख्या में आज ही के दिन सन दोहजार उन्निस को चौदा फरवरी के दिन का वह काला दिन था, जब पुलवामा में विस्पोटक लदी गाड़ी के द्वारा विस्पोट किया जाता है, और हमारे 43 जवानों की सहाधत हो जाती है, उनकी सहाधत को याद करते हुए, हम यहां उनको सुर्धानजली देने के साथ साथ, भारत सरकार से हम मांग करने के ल प्रक्षित है, जिस संसद में देश के लिए नियम और कानून बनाये जाते हैं, हम भारत सरकार से अनिवेदन करना चाहते हैं, कि उस संसद में बैटने वाला राजनेता, खुद दो से तीन, चार, पांच, छे, छे, पुरानी पेंसन लेता है, और हमारे अर्षानिक बल का जवान, बाजार के भरोसे कर दिया जाता है, उसको जबरन, यनपियस, नई पेंसन लेता से अक्षादित किया जाता है, जिसमें कहीं 500, कहीं 600, कहीं 700, कहीं 800 रुपए पेंसन मिलती है, जिसका भी भरोसा नहीं है, तो हम प्रदानमंत्री जी से मांग करते हैं, कि अगर वास जिस्तों में आप हमारे सैनिकों का सम्मान करना चाहते हैं, तो आप से निवेदन है कि उनको पुरानी पेंसन वेवस्ता से आक्षाद करते हैं,